हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताने जारूं कि कैसे आप अपने Vivo Y16 Android वाइल फोन में आप जो है स्क्रीन कैप्चर टोन सेटिंग को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं यानि की ओफ कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये स्क्रीन कैप्चर टोन सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सैटिंग काम कैसे करेगी आज के इस वीडियो में हम आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए यहांपर जो है वीडियो को हम स्टाट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने Windows Phone में शैटिंग पेज आपको ओपन करना है ठीक है screen capture tone इस option के ठीक सामने आपको यह button दे रखा है इस button को आपको select करना है तो यह button आपका black color में off हो जाएगा यानि कि आपकी screen capture tone setting आपकी इस तरीके से disable हो जाएगी ठीक है अब यह screen capture tone setting जो ना disable होने के बाद यह setting कैसे काम करेगी यह मैं आपको समझा देता हूँ ठीक है आप अपने mobile phone पे कोई भी screenshot लेंगे यानि screenshot कोई screen capture बोला जाता है तो screenshot लेंगे आप अपने phone में ठीक है तो कोई भी sound की आवाज नहीं आएगी किसी भी तरीके का sound create नहीं होगा screenshot लेते समय आप अपने phone का ठीक है तो यह आपर मैं screenshot लेता हूँ तो screenshot आगया लेकिन कोई sound नहीं आया है तो यह setting जो ना इस तरीके से काम करती है कोई भी sound create नहीं करती है screen capture करते समय यानि screenshot लेते समय तो यह setting disable करने के बाद इस तरीके से काम करती है आपके Vivo Y16 Android mobile phone में अब मैं आपको यह screen capture tone setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ आपके mobile phone में इसके लिए आपको करना है क्या होगा आपको अपने mobile phone में setting page open करना है setting page में आपको सबसे उपर यह search icon दिखाई देता है search icon पे select करना है और यहाँ पर आपको search बार में सबसे उपर type करना है screen capture tone ठीक है जो setting का name है वो आपको type करना है तो आपको निचे की side यह option शोग जाएगा screen capture tone का इसे आपको जो है select करना है इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको direct इस setting page में लेकर आ जाएगा और इस setting को highlight करेगा तो यह एक shortcut तरीका इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में